तो ये देखिए, आज मैंने बनाए हैं फीलिंग वाले sweet bun. तो आप इन्हें घर पर कैसे बना सकते हैं और इसे बनाने के लिए आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स लेने हैं, कौन से मेथड से आपको इसे बनाना है। तो hello and welcome to my YouTube channel Rajesh bakery cafe. चलिए स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं इस तरीके के फीलिंग वाले sweet buns, जो कि आपको देखने और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और सुंदर लगने वाले हैं। तो हमें आज के अपने जो है डिलीशियस buns बनाने के लिए सबसे पहले तो हम यहाँ पर पानी लेंगे और पानी आपको नॉर्मल लेना है। अगर आप सर्दियों में बना रहे हो फिर आपको जो है गर्म पानी लेना है और अगर आप गर्मियों में बना रहे हो फिर आपको जो है नॉर्मल पानी लेना है, ठंडा भी नहीं लेना है। यहाँ पर आपको पानी लेना है वन Cup से थोड़ा सा कम, यानी कि वन एट्टी ग्राम आपको पानी लेना है, एक सौ अस्सी ग्राम। तो एक सौ अस्सी ग्राम मैंने यहाँ पर जो है पानी इसमें डाल दिया है। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे Sugar Powder. तो Sugar Powder यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ, आप जो है यहाँ पर दाने वाली चीनी भी डाल सकते हो, बट फ़ायदा ये है जैसे Sugar Powder डालोगे तो वो जल्दी घुल जाएगी और दाने वाली चीनी को जो है घोलने में हमें थोड़ा सा समय लगता है, इसलिए मैं यहाँ पर जो है Sugar Powder का यूज़ कर रहा हूँ। और ये आपको डालना है तीन Tebelspoon, यानी कि थर्टी फाइव ग्राम आपको जो है Sugar Powder डालना है। और उसके बाद हमें इसमें डालना है one tablespoon instant dry yeast, ये दस ग्राम instant dry East है। और उसके बाद आपको इसमें डालना है one by fourth teaspoon नमक। उसके बाद हम जो है इसमें Sugar Powder और नमक ईस्ट वगैरह जो हम डाले हैं उसे हम अच्छे से जो है घोल लेंगे। इस तरीके से हमें घोल लेना अच्छे से। तो मैंने जितने भी इंग्रेडिएंट्स डाले थे पानी में वो हमने सारे अच्छी तरीके से घोल लिए हैं। और सारे इंग्रेडिएंट्स को घोलने के बाद हम इसमें डालेंगे रिफाइंड oil. तो यहाँ पर आपको रिफाइंड oil डालना है दो Tebelspoon. तो दो Tebelspoon आपको रिफाइंड oil डालना है, यानी कि लगभग बीस ग्राम। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो है मैदा। मैदा आपको डालना है तीन सौ पचास ग्राम, यानी कि साढ़े तीन सौ ग्राम। और ये मैदा मैंने लिया है वन Cup से दो Cup, Cup को आपको दबाकर भरना है, दो Cup डाल देना है, वो हो जाएगा तीन सौ ग्राम। और उसके बाद आपको वन बाई थ्री Cup एकदम नॉर्मल भर के आपको डाल देना है। टोटल जो आपको मैदा वो साढ़े तीन सौ ग्राम हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम मैदा डाल दिया है। और साढ़े तीन सौ ग्राम मैदा डालने के बाद आपको इसके ऊपर से डाल देना है bread improver, और ये आपको डालना है one by two teaspoon, यानी कि लगभग आपको एक ग्राम bread improver इसमें डाल देना है। और bread improver को डालने के बाद ऊपर से हम जो है इसमें दो Tebelspoon हम जो है इसमें बटर डाल देंगे। ये मैंने unsalted butter लिया है, अगर आप जो है इसकी जगह पर बिस्किट मार्जरीन यूज़ करते हो तो और भी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, उसके बाद अब हमें जो है डो को मिक्स कर लेना है अच्छे से।
तो अभी हमने अपने डो की जो है मिक्सिंग कर ली एकदम परफेक्ट। अभी हमारे डो की आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो अब मैं इसे जो है टेबल पर निकाल लूँगा बॉल से बाहर। डो को बाहर निकाल लिया है और अब हम इसे रखेंगे टेबल के ऊपर। और टेबल के ऊपर रखने के बाद अब हमें इसकी जो है गुनाई करनी है। इस तरीके से हमें जो है इसकी मिक्सिंग करना है लगभग 10 से 12 मिनट, यानी 12 मिनट से कम आपको करना नहीं है, 15 मिनट हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, तभी जो है आपका डो एकदम अच्छे से बनेगा। अभी आप देख सकते हैं हमारा जो डो है वो हमारे हाथों में बहुत ज़्यादा चिपक रहा है, बट जब इसी की हम गुनाई करेंगे लगभग 12 से 13 मिनट या फिर 10 से 12 मिनट तक, तो हमारा डो जो है वो हाथों में चिपकना बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो मैं जो है इसकी फटाफट गुनाई कर लेता हूँ। अगर मैं आपको पूरा दिखाऊंगा वीडियो तो वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो मैं इसकी गुनाई करके उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, मैंने यहाँ पर जो है मिल्क पाउडर इसमें नहीं डाला है, बट आप अगर जो है मिल्क पाउडर इसमें डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। तो हमारे डो की गुनाई करते हुए मुझे लगभग 14 मिनट हो चुके हैं और हमारा डो जो है वो एकदम परफेक्ट रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं हमारा डो बिल्कुल भी हाथों में चिपक नहीं रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको डो को गूंथते हुए जब आपका डो रेडी हो जाएगा फिर आपके हाथों में ये चिपकना बिल्कुल भी बंद हो जाएगा। और अभी आप देख सकते हैं मेरे हाथों में बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। तो अभी मैं आपको जो है दिखा देता हूँ हमारा डो जो है कितना परफेक्ट जो है वो रेडी हुआ है। ये देखिए हमारा जो है डो है वो एकदम पतला हो जाता है, फिर भी ये टूटता नहीं है। यही जो है हमारे डो की निशानी होती है। हमारा डो जो है एकदम परफेक्ट रेडी हो चुका है। और दूसरा निशानी जो हमारा डो है वो हाथों में चिपकना बंद हो जाता है। फिर समझ लीजिए आपका जो डो है वो एकदम परफेक्ट रेडी हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, अपने डो को हम इस तरीके से गोल कर लेंगे ऐसे, और उसके बाद अब हम इसके छोटे छोटे डो बनाएंगे। चार पीस हमें buns बनाने हैं, उसके हिसाब से मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए हुए थे। तो मैं जो है चार पीस बना लेता हूँ। पहले मैं यहाँ पर जो है पूरा डो वेट कर लेता हूँ। तो पूरा जो डो हमारा बना है वो बना है 630 ग्राम का। तो उसके बाद हम जो है इसके चार भाग कर लेंगे। 160 ग्राम का मैं जो है एक पीस रखता हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो है 160-60 ग्राम के जो है चार पेड़े जो है रेडी कर लिए हैं। तो अब हमें क्या करना है, हमें जो है इन पेड़ों को जो है हमें अच्छी तरीके से गोल करना है। इस तरीके से, इस तरीके से आपको गोल करना है जैसे मैं कर रहा हूँ। आप देख लीजिए इसी तरीके से आपको गोल करना है। इस तरीके से गोल करने से क्या होगा, आपका जो डो है वो इस तरीके से नीचे से बंद हो जाएगा और एकदम परफेक्ट जो है आपका डो गोल हो जाएगा। चाहे तो आप इसे जो है इस तरीके से टेबल के ऊपर रखकर भी गोल कर सकते हैं इस तरीके से, बट आपके जो ये दोनों पोर्शन होते हैं वो नीचे होने चाहिए इस तरीके से, जिससे कि जब आप इस तरीके से घुमाएंगे तो आपका डो एकदम टाइट गोल होगा।
ये देखिए, तो मैं जो है फटाफट गोल कर लेता हूँ। तो ये देखिए मैंने गोल कर लिए हैं चारों पीस। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, हम जो है इसे बोल से रेस्ट पर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। तो अब हम अपने डो को जो है बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, डो को हम जो है साइड में रखेंगे, इधर इस तरीके से उठाकर रख देंगे। और डो को साइड में रखने के बाद अब हम क्या करेंगे, अपने डो के यानी कि अपने बंद के अंदर जो हम फीलिंग डालने वाले हैं उस फीलिंग को हम रेडी करेंगे। तो उसको रेडी करने के लिए मैंने यहाँ पर जो है एक बाउल ले लिया है और इस बाउल में सबसे पहले हम डाल देंगे जो है दो Tebelspoon कोकोनट Powder और उसके बाद इस कोकोनट Powder में हम डालेंगे जो है मिक्स फ्रूट जैम। यहाँ पर जो है दो Tebelspoon मैं मिक्स फ्रूट जैम इसमें डाल देता हूँ, यानी कि लगभग आपको 50 ग्राम जैम डाल देना है मिक्स फ्रूट। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे हम जो है इसमें मिक्स कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा कोकोनट इसमें और ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने तीन Tebelspoon जो है कोकोनट ऐड कर दिया है। उसके बाद मैं इसे भी जो है मिक्स कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारी बंद के अंदर फीलिंग है वो तो रेडी हो चुकी है। तो फीलिंग को रेडी करने के बाद हमें जो है डो को लेना है। तो फीलिंग को रेडी करने के बाद हमें जो है डो को लेना है और डो को लेने के बाद आपको क्या करना है, पहले तो आपको मैदा नीचे डस्ट करना है ताकि जब हम डो की बेलाई करें तो हमारा डो जो है वो चिपके ना नीचे। उसके बाद हम इस तरीके से रखेंगे डो को और फिर हमें जो है बेलन से इसकी बेलाई करनी है। तो यहाँ पर मैंने अपने डो की जो बेलाई है वो मैंने कर ली है। तो अभी आपको दिखा दूँ मैं आपको कि कितने सेंटीमीटर आपको जो है गोला, गोल में जो है इसकी बेलाई करनी है। तो यहाँ पर मैंने इसकी जो है 18 से 19 सेंटीमीटर जो है गोलाई में बेलाई आपको करनी है। तो उसके बाद अब हम क्या करेंगे, हमें जो है लेना है इस तरीके से थोड़ा सा, यानी कि जो है एक चम्मच आपको जो है ले लेना है जो हमने फीलिंग बनाई थी वो, और इस फीलिंग को हम जो है इस तरीके से रख देंगे डो के ऊपर। और इस तरीके से फीलिंग को रखने के बाद हम जो है इसे इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और इसे हमें इस तरीके से जॉइंट भी कर देना है। और इस तरीके से फोल्डिंग करने के बाद अब हम क्या करेंगे, मैं आपको जो है पहले सिर्फ एक पीस जो है बनाकर दिखाने वाला हूँ। उसके बाद आपको जो है बाकी के पीस आपको जो है मैं नहीं दिखाऊंगा। एक पीस मैं आपको परफेक्ट जो है बनाकर दिखा देता हूँ, क्योंकि अगर मैं सारे पीस आपको दिखाऊंगा तो बहुत ज़्यादा वीडियो जो है लंबा हो जाएगा।
तो अब हमें क्या करना है, अब हम जो है इसे कट करेंगे कटर से। तो आपको क्या करना है, इसकी जो साइडें हैं वो हमें थोड़ा इस तरीके से कर लेना है ऐसे, ताकि जो है एक साइज़ का लगे देखने में और हमारा बंद एक साइज़ का बने भी। तो इस तरीके से आपको इसे कट करना है। ऐसे आपको एक पीस लेना है और उसे आपको जो है इस तरीके से घुमाकर और फिर हम जो है इसे ऐसे कर देंगे और इधर वाले पोर्शन को जो है हम इधर नीचे इस तरीके से दबा देंगे। तो उसी तरीके से सेम फोल्डिंग हमें ऐसे करनी है, इस तरीके से आपको पकड़ना है और दूसरे वाले पोर्शन को उठाना है और फिर हमें जो है इसे इस तरीके से घुमाकर और फिर हम जो है इसे इधर जो है इस तरीके से दबा देंगे ऐसे। और फिर हमें वही काम करना है, ऐसे लेना है और इसे और इसे हम इस तरीके से घुमाकर और फिर हम इसे नीचे इस तरीके से दबा देंगे। और फिर हमें वही करना है, ऐसे लेना है और इसे हमें इधर घुमा देना है और इस वाले को इधर हमें दबा देना है नीचे। और अभी जो हमारा बंस है वो एकदम रेडी हो चुका है, तो इसे जो है हम ओवन के ट्रे में रख लेते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आपको डिज़ाइनिंग करके सारे buns जो है बना लेने हैं। मैं फटाफट बना लेता हूँ क्योंकि अगर मैं सारे buns की जो है बनाकर आपको दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो मैं जो है फटाफट सारे buns बना लेता हूँ, उसके बाद आपको आगे का वीडियो दिखाऊंगा। तो ये देखिए हमने अपने buns जो है चारों के चारों रेडी कर लिए हैं एकदम परफेक्ट जो है डिज़ाइनिंग करके। तो उसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने जो है रिफाइंड oil लिया है और रिफाइंड oil से हम जो है इसे पॉलिश कर देंगे अच्छी तरीके से। रिफाइंड oil आपको इसलिए लगाना है क्योंकि जब हम इसे रेस्ट पर रखेंगे रेडी होने के लिए यानी कि फूलने के लिए, तो जो है ये ऊपर से सूखे ना, एकदम सॉफ्ट रहे। और जब सॉफ्ट सॉफ्ट रहेगा तो हमारे buns भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। तो इसलिए आपको जो है oil की ग्रीसिंग करना ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने जो है रिफाइंड oil से इसकी ग्रीसिंग अच्छे से कर दी है। और मैं आपको बता दूं, मैंने जो है ओवन की ट्रे के नीचे जो है oil की ग्रीसिंग करके उसके बाद मैंने अपने buns रखे थे ताकि जब मैं इन्हें बेक करूं तो ये चिपके ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसे हम ऐसी जगह रखेंगे जहां पर इसे हवा बिल्कुल भी ना लगे और ये सेफली तरीके से जो ये रेडी हो जाएं। और जब ये डबल साइज के फूल जाएंगे तभी हमें इन्हें बेक करना है। उसमें आपको चाहे एक घंटा लगे या दो घंटे या तीन घंटे, जितना भी समय लगे, वैसे तो तीन घंटे से ज़्यादा समय लगेगा नहीं। तो मैं इसे जो है बंद ओवन में रख देता हूँ क्योंकि अभी हमारा जो ओवन बंद है और सबसे बेस्ट ऑप्शन वही है जहाँ पर इसे बिल्कुल भी हवा नहीं लगेगी और ये जल्दी रेडी हो जाएगा।
तो मैं इसे रख देता हूँ फटाफट, उसके बाद जब ये रेडी होगा तब हम इसे बेक करेंगे। तो हमारे जो buns हैं वो जो है डबल साइज़ के हो चुके हैं और इसे डबल साइज़ के होने में समय लगा है तीन घंटे। तो मैं आपको बता दूँ, अगर आपका जो instant dry East जो इसमें आपने डाला है या आप डालोगे, वो अगर बहुत ज़्यादा पुराना पड़ा हुआ है, तीन चार महीने का पुराना पड़ा हुआ है या फिर एक महीने का भी अगर वो पुराना पड़ा हुआ है तो उसमें जो है ज़्यादा समय भी लग सकता है, तीन घंटे से पाँच घंटे भी लग सकते हैं। बट अगर आपका instant dry East मतलब कि फ्रेश है, ताज़ा है तो जो है तीन से ढाई घंटे में ये परफेक्ट हो जाएगा। तो अब हम इसे बेक करेंगे तो इसे आपको बेक करना है 220 डिग्री पर, यानी कि 220 डिग्री पर आपको इसे बेक करना है। तो मैंने अपने ओवन को पहले ही प्रीहीट कर लिया था तो अब मैं इसे फटाफट डाल देता हूँ बेक होने के लिए। तो यहाँ पर मैंने अपने buns डाल दिए हैं बेक होने के लिए। राडें आपको हमेशा दोनों ही ऑन करके रखना है और इसे आपको बेक करना है 220 डिग्री पर। मैं इसमें टाइम लगा देता हूँ 20 मिनट का, बाकी देख लेते हैं कितना समय लगता है बेक होने में। तो अब हम अपने buns को बेक होने देते हैं। तो हमारे जो buns हैं वो बेक हो चुके हैं और हमारे बंद को बेक होने में पूरे 20 मिनट लगे हैं। तो मैं जो है बाहर निकाल लेता हूँ। तो ये देखिए हमारे जो buns हैं वो एकदम परफेक्ट बेक होकर निकल चुके हैं। और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो हमारी फीलिंग थोड़ी सी बाहर आ गई है, ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पर हमने जो है डो को, डो की जब हमने बेलाई की थी तो डो हमारा यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा पतला हो गया था, जिसकी वजह से ये फट गया। तो आपको ये बात ध्यान रखना है कि आपने जब इसकी डो की बेलाई करनी है तो आपको जो है बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, एक बराबर में जो है बेलाई करनी है। वैसे बाकी नहीं फटे, सिर्फ इसी में थोड़ी गलती लग गई, इस करके जो है फट गया। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, हमें जो है oil से इस तरीके से इसे हम अच्छे से पॉलिश कर देंगे ताकि हमारे buns जो है सॉफ्ट भी हो जाएं और एक शाइनिंग भी हमारे buns में जो है आ जाए। जो भी हम bakeries में buns वगैरह खाते हैं या फिर हम जो लेकर आते हैं खाने के लिए, उन, उन buns के ऊपर जो है अच्छी तरीके से oil की ग्रीसिंग होती है, तभी वो जो है बहुत ज़्यादा शाइन मारते हैं। तो इसलिए आपको जो है oil की ग्रीसिंग कर लेना है इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने जो है रिफाइंड oil की अच्छी तरीके से ग्रीसिंग कर दी और अभी आप देख सकते हैं हमारे बन की जो है शाइनिंग कितनी बेहतर हो गई है। तो इसी तरीके से आप जो है इसे बनाना। तो अब मैं जो है इसे ट्रे से बाहर निकाल लेता हूँ। तो ये देखिए हमारे जो buns है वो मैंने ट्रे से बाहर निकाल लिए और अभी आप देख सकते हैं हमारे buns जो है कितने प्यारे लग रहे हैं देखने में। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करना और ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे, आपके बच्चों को भी बहुत ज़्यादा ये पसंद आने वाले हैं। मैं आपको जो है एक पीस बंद को जो है तोड़कर दिखा देता हूँ। ये देखिए हमारे बंद के अंदर जो है कितनी बढ़िया फीलिंग भरी हुई है और आप इसे खाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाले हैं।